आज हम पढ़ेंगे वर्क्षिट नमबर 42, मैथ की पढ़ रहे हैं, हमारे वर्क्षिट में आज का है एक लंब वृत्य बेलन का प्रिश्ट चत्वल, यानि कि आज हम बेलन के जो प्रिश्ट चत्वल है उसके बारे में हम देखेंगे, तो हम पहले बेलन की समझ करते हैं, ठी आज हम उसे एक कागच की आयताकाष शीत लेजिए, उसे बेलन की उचाई के बराबर और लंबाई ऐसी हो कि बेलन डब्बे उसके चारो और घूम जाए, एक बार बास को में, ठीक है न, अब हमें क्या देखना है कि शीत की लंबाई कि इतने है, वृत अधार की परिदी के बराबर है कि नहीं, जो कि टूपाया आ रहा है और वृत अधार की तिर्चर जो है आर है, ठीक है, इससाब से हमने क्या करना है, एक आयताकाष शीत लेना हो, उसे हमने कवर करके देखा, तो हमें क्या पता चला, हमें आंसर क्या देखा, आता है वृत का जो वृत प्रस्ट कर लिया था, बेलन के अधार का परिमाप क्या होगा, मल्टिप्लाइ में उचाए, जो कि क्या होगा, टू पाय र मल्टिप्लाइ में उचाए, तो जो बेलन का वृत प्रिस्ट्री छेतफल के आया, टू पाय र है, जहां पर जो आर है, बेलन की अधार की तिरिच्या है, औ प्रिष्टे चेतफल और दोनों वृत कार फलकों के चेतफल को जोड़ना होगा यानि कि बेलन का कुल प्रिष्टे चेतफल निकालना होगा एक तो बेलन का पुरा प्रिष्ट और साथी साथ जो उपर और नीचे वाले हैं उन दोनों को भी जोड़ना होगा तो पूरा निका तो क्या आता है 2PiR bracket में R plus H ठीक है अब हमें क्या दिया गया है इसी का अधारत हमें कुछ दिये गई है उधारन दिये गई है उसी के इसाब से और यह फिर हमें समझाए गई है तो हम आप प्लीस देख लीजेगा क्योंकि इसी के अधारन करना है मैं सीधा कोश्चन पर आती हूं तो पहला कोश्चन क्या कहता है एक लंब वृत्य बेलन का एक व्रक प्रस्टेज है फ उचाई हमें ग्याद करने है तो इसका अंसर है क्या हम करेंगे पहले आप बेलन बना लिजे देख लिजी उसकी उचाई कैसी और त्रिज्जा वो क्या है हमें क्या क्या दिया हुआ है लंब वृत्य बेलन का व्रक प्रिष्टेज चेथफल दे रखा है 4.4 मीटर वर बेलन 2 x 2 x 7 x 0.7 x h है तो सारी जो सारी जो वैल्यू से उसको उस तरफ डालेंगे ठीक है हमारा हाइया 1 है तो जो बेले की उचाई है वो और टीक है दूसरे कोशन देखते है हमारे दूसरे कोशन क्या कहता है दूसरा है किसी बेलना का इस्थम्ब का व्यास जो है 50 cm है और उचाह इसकी 3.5 मीटर है इसका रुपे 12.5 मीटर प्रती मीटर स्क्वाइर के इदर से इस इस्थम्ब का व्रख प्रिष्ट को पेंट कराने का व्याद कीजिए क्या प्रता रखा है एक बृणका स्थम्ब है उसका व्यास से 50 cm उचाहे है 3.5 मीटर। और इसको हमें प्रत कराने के लिए इसका जो रेट है समस्व क क्या है 1 मीटर है 12.5 ठीक है हमें इसका औंसर निकाला है कि आखि Patrol having ipin कर रहा हो तो हमें कितना लगए तो इसका औस्र हमें क्या के दिया हुआ है पहले बनाइगे बेलन का व्रिक के प्रिश्टिज चेतफल क्या होता है तू पाई आरेच सब का माल लिखे टू मल्टिप्लाइए टू बता साथ मल्टिप्लाइए में 0.25 और मल्टिप्लाइए में 0.3.5 तो हम इसको जब हम इसको हल करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा 5.5 मीटर वर्ग तो हमारा आंसर आएगा 68.75 रुपीस ठीक है तो हम जब जो स्तंब है उसको पेंट कराएंगा तो हमारा इतना खर्चा बैठेगा तीसरे कोशन देखते हैं तीसरे कोशन हमारा क्या कहता है कि एक रोलर का व्यास जो है वो 84 cm और लंबाई उसकी 120 cm है एक खेल के मैदान को एक बा पहले फिर से आप बैलन मरा आईए उसे देखें कि हमारा बैलन काइसा है और इसकी तιरिजा क्या है तो हमें क्या कहते है वा है रोलर की लंबाई दी गई है वो Q&20 cm है जो उसकी लंबाई होगी वो हमारी क्या होगी तो है हाईट कि 1.2 mi ठीक है मिटर में हमने इसे बदल ल 42 मीटर एक चक्कर में रोलर द्वारा तैग ही गई दूरी यानि कि रोलर ने जो एक चकर लगाया उसके वह दूरी क्या बताएगा वह हमां बताएगा बेलन का जो व्रक्य प्रिष्ट है छेथफल है ठीक है तो वह क्या होता है 2 पाई आ रहे चो होता है अब सबका माल इस में रोलर द्वारा तैग की गई दूरी यानि जो रोलर है उसे जो 500 चकर लगा है वो तोटल पूरा जो क्या बनाएगा वो हमारे खेल के मदान को छेथफल है वो बताएगा तो वो क्या होगा उसे हम मल्टिप्लाई कर देंगे गुणा कर देंगे 500 मल्टिप्लाई 3.168 तो प्लिस में चैनल को सब्सक्राइब किजए थैंक यू